अगर आपके और कोई सवाल है तो माई पंडित एप डाउनलोड करके हमारे एस्टोलोजर से डायरेक्टली बात करें माई पंडित के यूटूब चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं रिलेशन्स और करियर बेस प्रेडिशन्स हर वी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेर भी करें मेश यानी एरिस एरिस के लिए ये आने वाला हपता पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों नजरिये से अच्छा बितेगा शर्त ये है कि आप फोकस रहे और आप्टिमेस्टिक रहे इस हपते हो सकता है कि कहीं से आपको कुछ कर दिखाने के लिए इंस्पिरेशन मिले अब वो प्रोफेशनल लाइफ में भी हो सकता है या पर्सनल लाइफ में भी इसकी वज़े से आपकी एनरजी तो बढ़ेगी लेकिन अपना पॉजिटिव एप्प्रोच तो आप ही को मेंटेन करना है पॉजिटिव एप्प्रोच की वज़े से ही आप इस हफते कुछ ना कुछ अच्छा कर दिखाएंगे जो छोटी बड़ी मुश्किले या क्वेश्चन सायेंगे तो उन्हें सुलजाने के लिए भी आपकी पॉजिटिविटी ही आपको हेल्प करेगी पर पॉजिटिव रहने का मतलब ये नहीं कि आप फाइनेंस के फिल्ड में अंधा धुन इन्वेस्टमेंट कर लेंगे अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाते हैं तो इस हफते अपने आपको थोड़ा रोक लीजिए इन्वेस्टमेंट का डिसीजन लेने से पहले जरूरी है कि आप किसी ऐसे इनसान की सला ले जो इस बारे में आपसे ज्यादा एक्सपिरियंस्ट है ऐसा करने से ही आप नुकसान से बच पाएंगे जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए जरूरी है कि वह अपनी बातों में और शब्दों पर काबू रखें क्योंकि आपकी बातों के गलत इंटर्पेटेशन की वज़े से आप मुश्केली में पढ़ सकते हैं जॉब में भी अपनी बातों में कैरफुल रहिए वरना आपके सीनियर्स बुरा भी मान सकते हैं और इससे आपको mental disturbance भी हो सकता है लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं इससे आपको financially भी नुकसान जेलना पड़ सकता है In short, बातचीत के दोरान अलर्ट रहिए बाकी जो लोग जॉब की तलाश में हैं उन्हें इस हफते एक नई जॉब मिल सकती है आपने तो सुना होगा ना कि लाग कोशिश करने पर भी प्यार कभी चुपाई नहीं चुपता खेर हम ये कहना चाते हैं कि अगर आपकी कोई secret relationship है तो इस हफते ये रिष्टा खुलकर लोगों के सामने आ जाने का डर है मतलब secret relationship के लिए ये हफता कुछ ज्यादा फायदे मन नहीं ऐसे रिष्टे इस हफते आपके लिए सिर्दर्द बन सकते हैं अब सर्दर्द की बात चली है तो सेहत की भी बात कर लेते हैं देखिए राहू और सूर्य की ट्रांजिस की वज़े से आपको कुछ परेशानी आ सकती है इसलिए इस हफते आपको अपनी हेल्थ का खास ज्यान रखना होगा पहार का फाना तो बिलकुल अवाइड करिए और सेहत को बनाय रखने के लिए योग और मेडिटेशन का सहारा लीजिए इन चीजों से आपको सेहत के अलावा काम में फोकस बनाय रखने में भी फाइदा होगा